नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शिवराज और आप सुन रहे हैं horror podcast मेरे यानी शिवराज के साथ। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए महाराष्ट्र के कोकण इलाके से जुड़ी एक कहानी लेकर आया हूं। कहानी का नाम है हाकामारी। इसे अलग अलग नामों से भी जाना जाता है, जैसे कि निशि डाक, छलावा और भी कुछ। कहानी शुरू करने से पहले आपका बस एक आधा मिनट लेना चाहूंगा कि दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने 5000 लाइक्स का चैलेंज रखा था और वो चैलेंज बस पूरा होते होते रह गया। लेकिन आज की कहानी अच्छी लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक्स करना। तो आइए अब बिना समय गवाए आज की कहानी शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम मोहन है। आपने निशि डाक की कई कहानियां सुनी होंगी, लेकिन निशि डाक जैसा ही एक प्रकार महाराष्ट्र के गांव में कई साल पहले बेहद चर्चा में था। इसे महाराष्ट्र में हाकामारी के नाम से जाना जाता है। यह घटनाएं करीबन 30 या 40 साल पहले महाराष्ट्र में बहुत ज़्यादा हुआ करती थी। अब भी होती है, लेकिन अब इतनी ज़्यादा सुनाई नहीं देती। हाकामारी विषय के संबंध में विस्तार में कहानी के अंत में बताऊंगा। <clears throat> अभी सिर्फ इसका मतलब बताता हूं। हाकामारी मतलब एक पुकार, अंधेरे से आती हुई एक पुकार। और अगर किसी ने पलटकर पुकारने वाले या पुकारने वाली को देख लिया तो फिर अगले दिन उस इंसान की सिर्फ लाश मिलती है। मेरे साथ भी कुछ साल पहले एक ऐसी ही घटना हुई थी। यह घटना साल 2007 या 2008 की है। उस वक्त लोगों के पास आज की तरह मोबाइल वगैरह नहीं हुआ करते थे। बहुत कम लोग मोबाइल का इस्तेमाल करते थे। कीपैड और वीजीए कैमरे वाले मोबाइल तो आपको याद ही होंगे। ये उन दिनों की बात है। उस साल मेरे एक दोस्त के घर की पूजा थी और शहर में हम दोनों पड़ोसी थे, इसलिए उन्होंने हमारे परिवार को भी पूजा पर बुलाया था। मेरे परिवार वाले तो नहीं गए, लेकिन उनकी जगह पर मैं उनके गांव चला गया था। ये गांव पहाड़ों की श्रृंखला से सटा हुआ था। कोकण की हरियाली में बसा हुआ गांव। कोकण में अगर आप कभी गए होंगे तो आपको पता होगा कि वहां की हरी भरी वादियां आपको सम्मोहित कर देती है। हर तरफ हरियाली, घने ऊंचे पेड़, ऐसा लगने लगता है कि कहीं हम किसी जंगल में तो नहीं आ गए। कोकण में कुछ ऐसा ही माहौल होता है। वो ठंड के दिन थे और मैं अपने पड़ोसी और दोस्त विशाल के साथ उनके गांव चला गया था। उस दिन दोपहर होने से पहले हम उनके नए घर पर चले गए थे। उनके परिवार के ज़्यादातर लोग पूजा की तैयारी में थे और वो नए घर पर ही रुके हुए थे। घर बहुत बड़ा और सुंदर था। नया निर्माण, बड़ी जगह, 7-8 कमरों का एक बड़ा बंगला ही था। लेकिन तब मेरे दोस्त ने मुझसे कहा, मुझे इस घर से ज़्यादा हमारा पुराना घर ही पसंद है। वो घर इस घर से लाख गुना अच्छा है। वो गांव के अंदर है, जो कि पुराने ढंग से बना हुआ है। कच्ची मिट्टी की दीवारें, खपरेल के नीचे जमीन तक उतरती छत और ठंडी हवा, और क्या चाहिए इंसान को। उसकी बातें सुनकर मैंने उसे कहा, तो ठीक है फिर, इस नए घर की पूजा तो कल है ना, तो आज की रात तो हम वहां गुजार सकते हैं। विशाल ने इस पर कहा, जाने में कोई बात नहीं है, लेकिन वहां फोन वगैरह काम नहीं करते। बिजली कभी होती है तो कभी नहीं, मोबाइल को नेटवर्क नहीं मिलता। इसलिए शहर में रहने वाले लोगों के लिए वहां एक रात बिताना किसी जेल में रात गुजारने जैसा है। मैं उसकी बात पर सोच रहा था, क्योंकि मेरा पूरा बचपन शहर में बीता था और मेरा कोई गांव नहीं था। इसलिए मुझे गांव देखने, वहां के घरों में रहने और वहां का अनुभव लेने की बहुत इच्छा थी। मैंने बिना किसी झिझक से कहा, अरे ठीक है, एक दिन में दुनिया डूब तो नहीं जाएगी ना? फिर घड़ी की ओर देखते हुए उसने कहा, तो फिर हमें जल्दी निकलना होगा। मेरी आजी हमेशा कहती है कि अंधेरा होने से पहले घर आ जाओ। उन्हें अंधेरा होने के बाद किसी का घर आना पसंद नहीं है। अब जिन्हें पता नहीं उन्हें बता दूं कि मराठी में दादी को आजी कहते हैं। मैंने सहजता से उसे पूछा, ऐसा क्यों? फिर वो बोला, अरे ये कोंकण है बाबा, यहाँ करनी, वशीकरण, भूत प्रेत के किस्से बहुत आम होते हैं। ये सुनकर मैं डरा तो नहीं, लेकिन मुझे थोड़ा आश्चर्य हुआ और हंसी भी आ गई। मैंने उसे कहा, तुम लोग इन सब बातों पर विश्वास कैसे कर लेते हो? उसने बस मुस्कुरा कर मेरी बात का जवाब दिया। फिर हमने उनके पुराने घर जाने की योजना बनाई, अपनी अपनी तैयारी की और जरूरी सामान अपने साथ ले लिया और फिर हम दोनों उस पुराने घर जाने के लिए निकल पड़े। जब हम घर के बाहर थोड़ा दूर मेन सड़क पर आ गए तब मैंने विशाल से पूछा, तो अब आगे कैसे जाना है? मतलब बाइक, बस या कोई गाड़ी? उसने मुझे चिढ़ाते हुए कहा, यहां और बस। <laughs> सड़क पर जो भी गाड़ी दिखेगी उसे हाथ दिखाओ और अपनी ही गाड़ी समझकर निकल जाओ। फिर जैसे ही अगला मोड़ आ जाएगा गाड़ी से उतर जाओ। उतरने के बाद उसी रास्ते को छोड़कर सीधे नीचे उतरते चले जाओ। तीस मिनट में हमारा घर दिखाई देने लगेगा। और अगर कोई गाड़ी मिलती ही नहीं है तो कम से कम हमें घर पहुंचने में एक घंटा लगता है। वहां का माहौल वाकई इतना अच्छा था कि अगर मुझे एक घंटा क्या चार घंटे भी पैदल चलना पड़ता तो भी मैं बोर नहीं होता। हम गांव की बातें करते हुए उस रास्ते पर चलने लगे। घड़ी में शाम के चार बज रहे थे और मैंने अनुमान लगाया कि करीब पांच बजे तक हम घर पहुंच जाएंगे। करीब पांच मिनट बाद एक बाइक वाले ने हमें लिफ्ट दे दी और फिर आधे घंटे का सफर दस मिनट में पूरा हो गया। सड़क खराब होने के कारण बाइक धीरे चलानी पड़ रही थी, लेकिन उसके बाद हमारी असली यात्रा शुरू हो गई। एक मोड़ पर गाड़ी से उतरने के बाद हमें सामने घनी ऊंची झाड़ी और झाड़ियों के बीच से एक कच्चा रास्ता दिखाई दिया। विशाल ने आगे की ओर इशारा किया और हम उसी रास्ते पर चल पड़े। माहौल इतना अच्छा था कि क्या कहे। चलते चलते ही मैंने उसे कहा, विशाल कितना सुंदर वातावरण है, हरा भरा ठंडा, वाकई ये सब इतना सुंदर है कि अगर कोई शहरी आदमी यहां एक बार आ जाए तो वो यहीं का हो जाएगा। मुझे लगता है कि लोगों ने खामखा कोकण के साथ भूत करनी ऐसे किस्सों को जोड़कर कोकण का नाम खराब कर दिया है। इससे बढ़िया तो कोई जगह हो ही नहीं सकती।
विशाल ने फिर चलते चलते ही मेरी बात का जवाब दिया, <laughs> ये दुनिया वैसी नहीं है जैसी दिखती है। कोकण का वातावरण जितना सुंदर है उतना ही रहस्यमय है। ये जितना हरा भरा है उतना ही डरावना भी। मेरी आजी आज भी हमें अंधेरा होने के बाद घर से बाहर नहीं जाने देती। वो कहती है कि उन्होंने अपनी जिंदगी में इतनी अजीब चीजें देखी है कि उनका शब्दों में वर्णन करना मुश्किल है। मैं विशाल की बातें सुनते हुए उसके पीछे पीछे रास्ता उतर रहा था। वो पगडंडी का रास्ता उतरन भरा था तो हम अपने आप ही तेजी से नीचे उतर रहे थे। बीच में चलते समय मेरी नजर एक नारियल पर पड़ी। मैंने विशाल से कहा, अरे देखो यहां नारियल है, चलो इसे घर ले चलते हैं और घर ले जाकर इसे फोड़कर खाएंगे। नारियल एक पेड़ के पास पड़ा हुआ था। मैं नारियल उठाने के लिए नीचे झुका ही था कि विशाल एकदम से अपनी जगह पर रुक गया और पीछे मुड़कर देख जोर से चिल्लाया, अरे रुको, तुम ये क्या कर रहे हो? नारियल उठाने के लिए मेरा हाथ आगे बढ़ा ही था कि मैं उसकी आवाज सुनकर अचानक से रुक गया। क्यों, क्या हुआ? अरे एक बार ऊपर तो देखो। मैंने ऊपर देखा, इधर उधर देखा, लेकिन मुझे कुछ समझ नहीं आया। मैंने चारों ओर देखा और पूछा, क्या दिखाना चाहते हो? उसने पेड़ की ओर इशारा करते हुए कहा, अरे इडियट, ये नारियल का पेड़ नहीं है और यहां कोई नारियल पड़ा नहीं है, किसी ने इसे वहां रखवाया है। इसे ही तो करनी कहते हैं। करनी? मैंने आश्चर्य से पूछा। हाँ, नारियल के नीचे एक गांठदार धागा, हल्दी कुमकुम, एक सिक्का आदि सामान रखा होगा और अगर तूने इसे गलती से छू लिया या इसे उठा लिया तो तुझे इसकी मार झेलनी पड़ सकती है। कोई नहीं बता सकता कि आगे क्या होगा, कुछ भी हो सकता है, तेरी जान भी चली जा सकती है। इसलिए सीधे चलते रहे। ये नारियल खाने के लिए नहीं है, ये तो दूसरों को खाने वाला नारियल है। मैंने करनी के बारे में लोगों से बहुत बातें सुनी थी, लेकिन करनी क्या होती है ये पहली बार देख रहा था। मैं उस नारियल को बिना छुए आगे चला गया। जल्द ही हम उसके घर तक पहुंच गए। पेड़ों से घिरा हुआ वो घर बहुत सुंदर लग रहा था। उसकी आजी पिछले दरवाजे पर बैठी कुछ काम कर रही थी। विशाल के आवाज देते ही आजी सामने की ओर चली आई और उसे देखकर आजी के चेहरे पर मुस्कान फैल गई। उसने विशाल के चेहरे पर प्यार से हाथ फेरते हुए कहा, आ गए, आओ अंदर आ जाओ। और ये तुम्हारे साथ कौन है? आजी ये मेरा दोस्त मोहन है, हम मुंबई में पड़ोसी है। विशाल ने आजी की बात का जवाब दिया। मैंने भी आजी को प्रणाम किया। उन्होंने मेरे सिर पर हाथ रखा और विशाल से पूछा, तुम मुंबई से यहां कब आए? आजी हम सुबह ही आ गए थे, आपसे मिलने का मन किया तो यहां चला आया। विशाल ने अपना बैग कंधे से उतार कर बाजू में रख दिया। आजी ने हमें कोकण में बनाए जाने वाले कुछ विशेष व्यंजन खिलाए। उनका शरीर एकदम बारीक और साधारण, जैसे किसी बूढ़ी औरत का होता है, लेकिन इसके बावजूद भी आजी आज भी अकेले पूरे घर की देखभाल किया करती थी। वो आज भी घर की खेती कर लेती थी। उन्होंने घर के इर्द गिर्द नारियल के पेड़ बड़ी मेहनत से लगाए और उन्हें बढ़ाया था। किसी जवान लड़की को भी मात दे इतनी फुर्ती से वो सब काम कर रही थी।
फिर हम दोनों ने बाहर ही अपने हाथ पैर धोए और अंदर के कमरे में चले गए। मैं अपना बैग रखकर बाहर आकर झूले पर बैठ गया और वहां बैठा बैठा प्रकृति को देखने लगा। आजी अपना रोज का काम कर रही थी और तब विशाल भी कमरे से बाहर आ गया। उसने अपनी आजी से कहा, आजी थोड़ा वाड़ी होकर आता हूं, लोगों से मिलना भी हो जाएगा और देखता हूं आते आते कहीं कटहल मिलता है क्या। इस बात पर आजी ने कहा, अंधेरा होने वाला है, किसी से मिलने कहीं जाने की कोई जरूरत नहीं है, सुबह दिन के वक्त चले जाना। विशाल ने अपनी भौहें ऊंची करते हुए मेरी तरफ देखा, आजी बस टहलने जा रहा हूं और अंधेरा होने में अभी काफी वक्त है, हम अंधेरा होने से पहले वापस आ जाएंगे। इस बात पर आजी ने थोड़ा गुस्से में ही कहा, एक बार कहा ना, इस वक्त कहीं जाने की कोई जरूरत नहीं है। विशाल ने अपने कंधे उचकाते हुए मुझे इशारा किया कि आजी ऐसी ही है। विशाल आजी के पास चला गया और उसने फिर पूछा, अच्छा तो क्या हम घर के पीछे बगीचे में जा सकते हैं? आजी ने फिर से उसे एक बार घूर कर देखा और कहा, हम्म, लेकिन तुरंत वापस आ जाना। विशाल ने मुझे अपने पीछे आने का इशारा किया। वो मुझे अपने घर के कमरे दिखाते हुए पीछे की ओर लेकर चला गया। घर के अंदर तीन कमरे थे, एक के बाद एक सटा हुआ, फिर एक रसोई घर और उसके पीछे नारियल, ताड़ के पेड़ और कई दूसरे पेड़ भी थे। बगीचे के पेड़ों को देखते देखते आसपास अंधेरा छाने लगा और फिर हम वापस घर की ओर चल पड़े। जैसे ही मैं घर के पास पहुंचा, मुझे एहसास हुआ कि मेरी घड़ी कहीं गिर गई है। मैंने यहां वहां देखते हुए विशाल से पूछा, अरे तुमने मेरी घड़ी कहीं देखी? उसने मेरा हाथ देखा और जवाब दिया, घर में या बैग में होगी। मैंने अपनी जेबें चेक की और फिर उसे कहा, नहीं, मुझे अच्छी तरह से याद है कि मैंने फ्रेश होने के बाद अपनी घड़ी पहन ली थी और घर से निकलते समय मैंने उसी में वक्त भी देखा था। और फिर से कुछ देर यहां वहां देखने के बाद मैंने उसे कहा, तुम रुको, मैं जाकर देख कर आता हूं, शायद रास्ते में कहीं गिर पड़ी होगी। विशाल ने आंखें चौड़ी करते हुए बोला, पागल है क्या, हाजी को पता चला तो वो मुझे डांटेगी और वैसे भी अभी अंधेरा होने वाला है और हमें ये तक नहीं पता कि वो घड़ी कहाँ पड़ी होगी, इसलिए अभी रहने दे, हम सुबह जाकर ढूंढ लेंगे। आजी उस वक्त घर के पीछे कुछ काम कर रही थी, इसलिए मैंने उसकी बात का कोई जवाब नहीं दिया। वो घड़ी मेरे लिए बहुत जरूरी थी। जैसे ही आजी घर के अंदर चली गई, मैंने उसे बोला, देख मैं बस यूं गया और यूं आया, ज्यादा दूर नहीं जाऊंगा, जहां तक पॉसिबल है वहां तक देखकर जल्दी लौट आता हूं। और इससे पहले कि वो मुझे कुछ कह पाता, मैं वहां से भागता हुआ पीछे की ओर चला गया। मैं उन झाड़ियों में पीछे दौड़ रहा था और उसी के साथ पेड़ों की परछाइयां घनी होती जा रही थी। सूखी गीली घास पर पड़ते कदमों की आवाज, आसपास दूर कहीं से आती मेंढकों की आवाज और रात के कीड़ों की अजीब सी किरकिराहट हर तरफ गूंज रही थी। कुछ दूर तक भागने के बाद विशाल और वो घर दिखाई देना बंद हो गया।
लेकिन वहाँ से थोड़ा दूर आगे जाने पर मुझे पत्तों की तेज सरसराहट सी सुनाई दी। ऐसा लगा जैसे कोई चीज़ मेरे बगल की झाड़ियों में से मुझसे दुगनी तेज़ी से आगे बढ़ रही हो। मैं एकदम से रुका और यहाँ वहाँ देखने लगा। देखा तो वहाँ कोई नहीं था। लगा कि कुछ पल में ही वहाँ जो कुछ था वो गायब हो गया हो। मैं पत्तों की सरसराहट साफ सुन सकता था, लेकिन आसपास पेड़ों के अलावा कुछ भी नहीं था। इसी बीच मुझे एक पेड़ की शाखा पर कुछ चमकता हुआ सा दिखाई दिया। वो चीज घने पेड़ों से होकर आने वाली आखिरी सूरज की किरणों से चमक रही थी। मैंने अपना सिर थोड़ा बाएं दाएं घुमाया और फिर उसे ध्यान से देखा। देखा तो ये मेरी घड़ी थी और उसका कांच चमक रहा था, लेकिन फिर भी मैं कुछ देर उसे देखता रहा, क्योंकि मुझे इस बात का आश्चर्य हो रहा था कि घड़ी शाखा पर कैसे लटकी हुई है। हम तो किसी पेड़ पर भी नहीं चढ़े थे। ये जगह मुझे नई लग रही थी। यहाँ के भूताह किस्सों और अजीब चीजों को सुनकर मेरे मन में पहले ही अजीब अजीब ख्याल आने लगे थे, इसलिए मैं और आगे नहीं गया। वहीं पर पड़ी एक मोटी लकड़ी उठाई और उस शाखा की ओर फेंक कर मारी। जैसे ही लकड़ी शाखा पर लगी, वो घड़ी नीचे सूखी घास में गिर पड़ी। मैंने फिर से इधर उधर देखा और जल्दी से जाकर घड़ी को उठा लिया। उसी पल हवा के तेज पत्तों की सरसराहट सुनकर मेरा शरीर कांप उठा।
मोहन, मोहन।
ये विशाल की आजी की आवाज है, लेकिन आजी इतनी जल्दी यहां कैसे आ गई? ये मुमकिन नहीं है। मैंने तो आखिरी बार उन्हें घर के पास काम करते हुए देखा था, और अगर ये आजी नहीं है तो ये मेरा नाम कैसे जानती है? हे भगवान, यहां जरूर कुछ भयानक हो रहा है। ये सोचकर मैं जितनी तेजी से वहां आया था उसी तेजी से वापस भागा। पत्तों की सरसराहट मुझे अब भी सुनाई दे रही थी, जैसे कोई मेरा पीछा कर रहा हो। फिर वो आवाज एकदम से आनी बंद हो गई। ऐसा लग रहा था मानो कोई मेरे पीछे पीछे किसी सांप की तरह रेंगता सरकता हुआ आ रहा हो, और फिर अचानक वो बीच में कहीं रुक गया। मैं लगभग भागकर घर वापस आ गया। विशाल भी मुझे देखकर चौंक गया। मैं हाँफते हुए उसके पास जाकर रुका और मेरी हालत देखकर उसने पूछा, क्या हुआ? तू इतनी तेज क्यों भाग रहा है, जैसे कोई शेर तेरे पीछे पड़ा हो? और क्या तुझे घड़ी मिली? मैंने हाँफते हुए उसकी बात का जवाब दिया, अरे अरे वहां कुछ था, उसने मेरा उसने मेरा नाम पुकारा, मुझे बुलाया, मुझे आवाज दी। मुझे नहीं पता कि वो कौन था, लेकिन लेकिन मुझे वो बहुत अजीब लगा। और और तुमने पहले ही मुझे भूतों की कहानियां सुनाकर मेरे मन में डर भर दिया है। यह सब कुछ बताने के बाद भी मैं हाँफ रहा था और विशाल मेरी हालत पर हंसने लगा और फिर उसने बोला, तुझे जरूर कोई वहम हुआ होगा, वो कोई सांप या कोई छोटा जानवर रहा होगा।
अब अंदर चल, आजी को पता चल गया तो खामखा गाली पड़ जाएंगी और ऊपर से बेइज्जती होगी वो अलग। और हाँ, लाइट रहते ही लैपटॉप को फुल चार्ज कर ले, पता नहीं कब लाइट चली जाए। हम आज रात को अक्षय की भूल भुलैया मूवी देखेंगे। फिर मैं उसके साथ घर के अंदर चला गया। घर के आगे के हिस्से में जाकर मैंने सामने रखी बाल्टी से पानी लिया और अपने हाथ पैर धोकर वापस अपने कमरे में चला गया। उस वक्त आजी घर की रसोई में कुछ बना रहे थे। मैंने लैपटॉप को चार्जिंग पर लगाया और जाकर रसोई में आजी के पास बैठ गया। आजी ने मेरे ओर देखकर पूछा, क्या तुम्हें कुछ चाहिए? क्या तुम्हें भूख लगी है? मैंने उनके बगल में बैठते हुए ना में सिर हिलाया और कहा, नहीं, बस ऐसे ही बैठा हूं। फिर मैं कुछ देर चुपचाप बैठा रहा। आजी को रोटियां बनाते हुए देखता रहा। मैं अंदर ही अंदर सोच रहा था कि उनसे अपने अनुभव के बारे में पूछूं या नहीं। दिमाग में वही सब चल रहा था। फिर मैंने एकदम से पूछा, आजी, विशाल कह रहा था कि आपके यहाँ यानी कोकण में ये भूत प्रेत, ये करनी बाधा बहुत चलता है, लेकिन क्या ये सब सच होता है? आजी ने कहा, हाँ, इससे भी बुरे और बेहद भयानक चीजें होती हैं यहाँ। आप तो अकेले रहते हैं, क्या आपको कभी डर नहीं लगता? मैंने थोड़ा हिचकिचाते हुए पूछा, अकेले क्यों? मेरे साथ मेरा बेटा रहता है ना। अब उसे पता चल गया होगा कि तुम यहाँ आ रहे हो, इसलिए वो आज नहीं आया। और वैसे भी मुझे यहाँ रहते हुए पचास से भी अधिक साल हो गए हैं। मैंने अपना पूरा जीवन यहीं पर बिताया है। जब मेरी नई नई शादी हुई थी तब मुझे डर लगता था, लेकिन अब मुझे इसकी आदत पड़ गई है। और अब तो इतनी उम्र हो गई है कि इन सब चीज़ों से डरकर भी क्या करूंगी। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं उन्हें बताऊं या नहीं कि मेरे साथ क्या हुआ है, लेकिन मैंने अपनी कहानी उन्हें अलग तरीके से बताई। आज ही मेरे एक दोस्त के साथ एक अजीब घटना हुई थी। मतलब वो दोस्त यहीं कोकण का ही रहने वाला है। पिछले साल जब वो छुट्टियों में अपने घर आया था तो उसके साथ एक अजीब घटना हुई थी। वो जंगल के रास्ते से घर जा रहा था और तभी उसने पीछे से किसी के बुलाने की आवाज़ सुनी। वो आवाज़ सुनकर वो बहुत डर गया, क्योंकि वो आवाज़ उसके भाई की आवाज़ थी और कुछ देर पहले ही उसने अपने भाई से बात की थी और उसका भाई उस वक्त शहर में था। और तब वो इतना डर गया था कि उसी हालत में दौड़ता हुआ घर तक चला गया था। ये बात बोलकर मैं अपने आप ही हंसने लग गया। तब आजी ने अपनी धीमी बूढ़ी आवाज मुझे कहा, हमारे यहाँ इसे हाकामारी कहते हैं। आजी ने चूल्हे की लकड़ी हिलाते हुए आगे बोला, ये एक स्मशान का भूत होता है। पहले तो ये इंसान को उसके किसी जान पहचान वाले की आवाज में पुकारता है, और अगर कहीं उसने उसकी पुकार का जवाब दे दिया या फिर पीछे मुड़कर देखा तो ये उसे सम्मोहित कर स्मशान तक ले जाता है और फिर वहीं पर मार देता है।
आज की बात सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मुझे नहीं पता था कि मेरे साथ क्या हुआ था। वो कोई छलावा था या फिर हाकामारी थी, लेकिन ये बहुत अजीब था। सच में मेरा नसीब अच्छा रहा होगा कि मैं बच गया था, क्योंकि ना मैंने उस पुकार का जवाब दिया था और न ही पीछे मुड़कर देखा था। मैंने फिर कुतूहल से पूछा, आजी क्या आपके साथ भी ऐसा कुछ हुआ था? हम्म हुआ था, कई किस्से हैं, पर मैं तुझे हाकामारी का ही किस्सा बताती हूँ। मेरी शादी को उस वक्त छः आठ महीने बीत गए थे। तब भी हमें शाम होने से पहले घर आने की हिदायत दी गई थी। तब मेरे मायके में एक बहुत बुरी घटना हुई, तो मुझे अचानक वहां जाना पड़ा। कुछ दिनों बाद मैं वापस अपने ससुराल लौट आ गई और उस शाम मैं खेतों में काम कर रही थी। ठंड का मौसम था और तुझे तो पता ही होगा कि ठंड के मौसम में जल्दी अंधेरा हो जाता है। उस वक्त काम करते समय मुझे कहीं से एक पुकार सुनाई दी। अब मेरा नसीब अच्छा कहो या कुछ भी कह लो, क्योंकि जहां मैं बैठी थी वहां ठीक मेरे पीछे एक पेड़ था। तो मैंने जब उस आवाज़ की तरफ मुड़कर देखा तब मुझे एक पेड़ दिखाई दिया और पेड़ के पीछे बस एक सड़ा गला सा हाथ। उसे देखकर मैं समझ गई कि ये कोई बहुत बुरी चीज़ है, इसलिए फिर मैंने उसकी बात का जवाब नहीं दिया। और जब उसने दोबारा पुकारा तब मुझे एहसास हुआ कि ये तो मेरी माँ की आवाज़ है और मैं तो उसी दिन अपनी माँ की तेरहवीं कर ससुराल से लौट आई थी। आजी की कहानी सुनकर मेरे हाथ पर ठंडे पड़ गए। तो आगे क्या हुआ जी? मैंने ठंडी आवाज़ में पूछा। आगे तो जब मुझे एहसास हुआ कि ये आवाज़ मेरी मरी हुई माँ की है, तब मैं जान गई कि ये हाकामारी है और मैं सीधे उठकर घर की तरफ चल पड़ी। घर पहुंचने तक मुझे उसकी आहट सुनाई देती रही। वो मेरे पीछे पीछे ही आ रही थी। उसने फिर एक आखिरी बार मुझे पुकारा और वो अचानक कहीं गायब हो गई। पर जब मैंने घर आकर मेरे पति को ये सब बताया, तब मेरे पति ने मुझे आते ही डंडे से पीट दिया। आज की बात सुनकर मुझे हंसी आ गई। क्या आपके पति आपको मारते भी थे? अरे नहीं, ये वो वाला पीटना नहीं था। मतलब वो सचमुच नहीं मारते। ये इसलिए पीटा जाता है कि बुरी ताकतें तुमसे दूर रहे। ये एक तरह की लाठी की मार होती है। और आज मुझे आगे बताने ही वाली थी कि तभी विशाल वहां आ गया। उसके आते ही बातचीत खाने के विषय पर चली गई और फिर थोड़ी बातचीत होने के बाद हम सबने वहीं खाना खाया और हम दोनों पास वाले कमरे में चले गए। लाइट तब कब की चली जा चुकी थी। विशाल ने पहले से ही कमरे में लालटेन और कुछ लैंप जला रखे थे।
अंधेरा घना हो चुका था। उस माहौल में मुझे एक तरह की उदासी महसूस हो रही थी। या ऐसा शायद इसलिए था क्योंकि मैं उस माहौल का आदी नहीं था। मुझे इतनी शांति, इस तरह के सन्नाटे की आदत नहीं थी। बाहर इतनी ज़्यादा ठंड थी कि शरीर पर रोंगटे खड़े हो रहे थे। इतनी ठंड कि पंखे की भी कोई ज़रूरत नहीं थी। मैं और विशाल, हम दोनों कमरे में बैठे यहाँ वहाँ की बातें कर रहे थे। कमरे की खिड़की थोड़ी अध खुली थी और खिड़की से ठंडी हवा के झोंके बार बार अंदर आ रहे थे। मेरा शरीर उस पल ठंड से कांपने लगा। तब मैंने विशाल से पूछा, विशाल, क्या मैं खिड़की बंद कर दूँ? मुझे बहुत ठंड लग रही यार। उसने बस गर्दन हिलाकर हाँ कहा। मैं उठकर खिड़की बंद करने वहाँ चला गया। मैंने खिड़की की सलाखों से हाथ बाहर निकाला और खिड़की का पल्ला अंदर खींच लिया और फिर मैं खिड़की बंद करने के लिए कुंडी ढूँढने लगा, लेकिन कहीं कोई कुंडी नहीं थी। अचानक हवा के झोंके से खिड़की फिर से खुल गई और एक पल के लिए मुझे लगा कि खिड़की के बाहर कोई खड़ा है, लेकिन शायद यह सिर्फ़ मेरा भ्रम था, क्योंकि अगले ही पल खिड़की खाली थी। तभी विशाल ने मुझे कहा, अरे खिड़की को कुंडी नहीं है, नीचे देखे एक तार होगा, उसे खींचकर कहीं अटका दे और बंद कर दे। मैंने वैसा ही किया जैसा विशाल ने मुझे कहा और मैं वापस आकर मूवी देखने लगा। मूवी देखते देखते मुझे नींद आने लगी थी, आँखें बंद हो रही थी। मैंने टाइम देखने के लिए घड़ी की ओर देखा और तब मुझे शाम को झाड़ियों में हुई घटना याद आ गई। उसे याद कर एक बार फिर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। हाकामारी शब्द मेरे दिमाग से जा ही नहीं रहा था। वो घटना बार बार मेरी आँखों के सामने तैर रही थी। मैंने पीछे लेटते हुए विशाल से कहा, विशाल तुम फ़िल्म देखो, मैं सो रहा हूँ, मुझे बहुत नींद आ रही है। और मैं पास वाले बिस्तर पर करवट बदलकर सो गया। मुझे नहीं पता कि मैं कितनी देर तक ऐसे ही लेटा पड़ा था। मेरे मन में जो कुछ चल रहा था, भूत प्रेत करनी, छलावा, हाकामारी, ये सब बहुत अजीब था। कुछ देर बाद मैंने करवट बदली और पीछे देखा तो विशाल भी लैपटॉप बंद कर सो चुका था। मैं भी सोने की कोशिश करने लगा और कुछ ही देर में मेरी आँखें नींद से बंद होने लगी। तभी मैंने धीमी आवाज़ में किसी की पुकार सुनी। मैंने जल्दी से अपनी आँखें खोली। मैंने साफ़ साफ़ सुना था कि यह विशाल की आवाज़ थी, लेकिन जब मैंने पीछे मुड़कर देखा तो विशाल अपनी जगह पर नहीं था। उसका बिस्तर खाली था। मैं उठकर बैठ गया और लालटेन की रोशनी में मैंने अपनी आँखों पर ज़ोर डालते हुए ध्यान से देखा। विशाल कमरे में कहीं नहीं था। मुझे खिड़की के पास कुछ हलचल महसूस हुई, जैसे कोई अंदर उंगलियाँ डालकर उसे खोलने की कोशिश कर रहा हो। मैंने फिर से वही आवाज़ सुनी, मोहन, मैं यहाँ हूँ, मुझे अंदर आने दो। मुझे इस बात का आश्चर्य हुआ कि विशाल बाहर कब चला गया। आवाज़ बाहर से आ रही थी। उस वक्त मैं बहुत डर गया था, इसलिए मैंने दरवाज़ा नहीं खोला। सोचा कि खिड़की खोलकर देखता हूँ। मैं उठकर खिड़की के पास चला गया और धीरे से खिड़की खोल दी। लालटेन की पीली रोशनी में मैंने देखा कि विशाल खिड़की से थोड़ा दूर बाहर खड़ा है और वो मुझे देखकर मुसमुसाकर रो रहा था। विशाल! और तब मैं सोचने लगा कि कहीं मेरी आंखें धोखा तो नहीं खा रही। वो मुसमुसाते हुए अचानक से मुस्कुराने लगा और एकदम से मुड़कर पीछे चलने लगा। वो अंधेरे में और आगे चला गया और फिर मुझे सिर्फ उसकी एक धुंधली सी परछाई दिखाई देने लगी। मैं घबराते हुए दरवाजे की ओर बढ़ा। दरवाजा खोलने की मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी, क्योंकि वहां जो भी हो रहा था, मैं जो कुछ भी देख रहा था, उस पर मुझे जरा भी विश्वास नहीं हो रहा था। पर उस आवाज में एक अजीब सा खिंचाव था जो मुझे अंदर से दरवाजा खोलने के लिए मजबूर कर रहा था। मैंने फिर से एक नजर अंदर देख लिया। विशाल वहां नहीं था। मेरे मन में एक ख्याल ये भी आ रहा था कि कहीं विशाल खुद हाकामारी का शिकार तो नहीं बन गया, या कहीं ये सब मेरे मन का वहम तो नहीं।
मैं यहाँ हूँ, मुझे अंदर आने दो।
न चाहते हुए भी मेरा हाथ दरवाजे की कुंडी पर चला गया और फिर मैंने एकदम से दरवाजे की कुंडी खोल दी। बाहर से आते एक हवा के झोंके से दरवाजा अपने आप खुल गया। मेरे हाथ में लालटेन थी और उसकी हल्की पीली रोशनी में मैं बाहर दूर फैले हुए घने अंधेरे में देखने की नाकाम कोशिश कर रहा था। तभी मुझे एक हलचल, एक सरसराहट सी सुनाई दी, एक बहुत तेज सरसराहट, और उस सरसराहट के साथ ही दूर अंधेरे में से कुछ हलचल दिखाई दी और अचानक बिजली की तेजी से कोई परछाई सरकती हुई मेरे सामने आकर खड़ी हो गई। मैंने ठीक से देखा था, वो परछाई चलकर नहीं आई थी, वो एक तरफ से सरकते हुए आई थी। मेरी सांसें एकदम से तेज हो गई, आवाज गले में अटक गई, हाथ पैर और सिर एकदम से भारी हो गया। वो परछाई ठीक मेरे सामने खड़ी थी, अपनी बड़ी बड़ी आंखों से मुझे घूर रही थी। वो कोई औरत थी जिसमें जरा भी हलचल नहीं थी। उसे देख कोई भी कहता कि वो कोई प्रेत है, लेकिन उसके बावजूद वो मुर्दा नहीं लग रही थी। मैं एक टक उसे ही देख रहा था और तब उसने अपना सख्त चेहरा मेरे चेहरे की तरफ आगे बढ़ाया और हल्की धीमी आवाज में मेरे कान के पास आकर वो बोली,
मोहन, मेरे साथ चलो,
मेरा पूरा बदन कांप रहा था। मैं खुद को रोक नहीं पा रहा था। न जाने कैसे मैंने अपना थरथराता हुआ एक पैर चौखट से बाहर रख दिया और जैसे ही मैंने अपना पैर चौखट से बाहर रखा, किसी ने जोर से मेरे पैर पर डंडा मारा। मैं दर्द से चीख उठा। मैंने देखा कि वो डंडा विशाल के आजी ने मुझे मारा था और उन्होंने वही डंडा उस प्रेत के सामने जमीन पर पटका। डंडा पटकते ही जमीन की धूल के साथ साथ आग और चिंगारी निकलने लगी, जैसे वहां कोई विस्फोट हुआ हो। वो परछाई, वो औरत गुस्से से हमें देखते हुए तेजी से सरकते हुए अंधेरे में कहीं गायब हो गई। और तब विशाल भी पीछे कहीं से दौड़कर मेरे पास आ गया और उसने मुझे गिरते हुए संभाल लिया। उस पल मेरी हालत किसी मरीज जैसी हो चुकी थी। शरीर में जरा भी ताकत नहीं थी। ऐसा लग रहा था जैसे मेरा शरीर किसी के वश में हो। विशाल मुझे खींचकर अंदर ले गया। आजी उस परछाई को गालियां देते हुए जमीन पर डंडा पीटती रही। कुछ देर बाद आजी भी घर के अंदर आ गई और दरवाजा बंद कर लिया। तब तक मेरा पूरा शरीर पसीने से भीग चुका था, मानो वो किसी शक्ति का विरोध कर रहा हो। विशाल ने मुझे बिस्तर पर लिटाया और फिर आजी ने मेरे माथे पर कुछ भस्म लगाया और अपने हाथ के उसी डंडे से मेरे शरीर को धीरे से मारने लगी। उसके बाद आजी ने वो डंडा मेरे शरीर के ऊपर से सात आठ बार घुमाया। मैं वो सब होते हुए देख रहा था, पर मैं समझ नहीं पा रहा था। फिर मुझे कुछ पिलाया गया और मैं उसी हालत में सो गया। दूसरे दिन मेरी आंख खुली और जागकर देखा तो मेरे हाथ पैर बंधे हुए थे। मैंने ऊपर घड़ी में देखा तो दोपहर के दो बज रहे थे। वो देख मैं हक्का बक्का रह गया। मैं सोचने लगा कि मुझे बांधा किसने है और किसी ने मुझे जगाया क्यों नहीं। मुझे रात में क्या हुआ था वो बस थोड़ा धुंधला धुंधला सा याद आ रहा था। मेरी हालत ऐसी थी जैसे मैंने कोई नशा किया हो। जब मैं जागा तो मेरे पास कोई भी नहीं था। मैंने विशाल को जोर से आवाज लगाई। विशाल बाहर कहीं से दौड़ता हुआ मेरे पास आ गया और मुझे देखकर हंसने लगा। ये क्या है? मैंने उसे गुस्से में ही पूछा। बिना कुछ कहे वो मेरे बंधे हाथ पैर खोलने लगा और फिर उसने हंसते हुए जवाब दिया, <laughs> मैं इसे सुबह ही खोलने वाला था, लेकिन मैंने इसे जानबूझकर रख दिया ताकि जब तुम उठो तो तुम्हें याद आ जाए कि रात तुम्हारे साथ क्या हुआ था। उसकी बात सुनकर मैंने आश्चर्य से पूछा, मतलब क्या हुआ था? मुझे बस इतना याद है कि तुम रात को घर से बाहर चले गए थे। तुमने बाहर से मुझे पुकारा और फिर मैंने आखिरी बार अंधेरे में आजी को देखा था। शायद वो मुझे मार रही थी। इतने में विशाल की आजी भी वहां आ गई और मेरी तरफ देखकर बोली, नींद पूरी हुई कि नहीं? अब तुम्हें अच्छा लग रहा है ना? मैंने आश्चर्य से फिर पूछा, लेकिन मुझे हुआ क्या है?
इस पर विशाल और उसकी आजी ने एक एक कर रात में हुई सारी बात बताई। फिर मुझे धीरे धीरे वो सब कुछ याद आने लगा जो वास्तव में मेरे साथ हुआ था। वो सब याद कर मेरे रोंगटे खड़े हो रहे थे। लेकिन फिर मुझे पता चला कि रात उन्होंने ही मुझे कोकण की ताड़ी पिलाई थी ताकि मैं चैन से और आराम से सो सकूं और बीच रात में उठकर कहीं चला ना जाऊं, इसलिए मेरे हाथ पैर बांध कर रखे थे। और आजी ने जिस छड़ी से मुझे मारा था वो कोई साधारण छड़ी नहीं थी, बल्कि उसे भगवान की छड़ी या लाठी कहा जाता है। वो उनके गांव के मंदिर में रखी जाने वाली एक छड़ी थी जो कि साल भर में हर घर में घूमती रहती है और जितने दिनों तक वो घर में होती है उस छड़ी की पूजा की जाती है। नसीब से वो छड़ी उन दिनों उन्हीं के घर पर थी। ये सब सुनने के बाद भी मुझे यकीन नहीं हो रहा था कि मेरे साथ ऐसा हुआ है। विशाल ने मुझसे कहा कि नहा लो और जल्दी से तैयार हो जाओ, क्योंकि हमें फिर अंधेरा होने से पहले यहां से निकलना है और पूजा के लिए नए घर जाना है। तब एक आखिरी बार मैंने आजी से पूछा, क्या रात में आपने भी हाकामारी को देखा था? इस पर आजी ने मेरे हाथ को सहलाते हुए कहा, नहीं, हाकामारी सबको दिखाई नहीं देती, ये उसी को दिखाई देती है जिसके लिए वो आई हुई होती है। ये तो हम तुम्हारी हालत देखकर समझ गए थे कि तुम पर किसी चीज का प्रभाव है। विशाल ने तुम्हें खिड़की से बाहर झांकते हुए और दरवाजा खोलते हुए देखा था। उसने तुम्हें पीछे से कई बार आवाज भी दी थी, पर तुमने उसकी बात का जवाब नहीं दिया और तब उसी ने मुझे आकर जगाया और मैं वो छड़ी लेकर वहां आ गई, वरना पता नहीं क्या हो जाता। मैंने ये सब कुछ याद करते करते डरते हुए किसी तरह नहा लिया, फिर खुद को संभाला और फिर हम तीनों ही एक साथ उस नए घर जाने के लिए निकल पड़े। जाते जाते मैंने उस छड़ी को प्रणाम किया, उसके दर्शन लिए जिसने मेरी जान बचाई थी, और उसे झुककर वंदन भी किया। हाकामारी के संबंध में आपको कुछ जानकारी दूं तो हाकामारी को अलग अलग जगहों पर अलग अलग नामों से जाना जाता है। जैसे कि कर्नाटक में इसे नालेबा और वेस्ट बंगाल में इसे निशि डाक के नाम से जानते हैं और ज्यादातर जगहों पर इसे छलावा भी कहते हैं। इसमें एक चीज कॉमन है कि ये जो भूत है वो या तो आपके दरवाजे पर दस्तक देता है या फिर अपनी मधुर आवाज में आपका तीन बार नाम पुकारता है, या फिर ये दोनों भी चीजें होती है। और अगर आपने दरवाजा खोलकर उसे देख लिया या फिर उसकी पुकार का जवाब दे दिया तो फिर वो आदमी, वो इंसान गायब हो जाता है। यानी कहते हैं कि वो भूत उस आदमी को अपने साथ लेकर चला जाता है। ऐसे मामलों में ये भूत उस आदमी को स्मशान में या फिर नदी के किनारे या फिर किसी सुनसान जगह पर ले जाता है और फिर अगर उस आदमी का नसीब अच्छा हुआ तो वो बच जाता है, नहीं तो अगले दिन उसकी सिर्फ लाश मिलती है, कभी पेड़ से टंगी हुई तो कभी नदी के पानी में तैरती हुई। तो दोस्तों, आपके यहाँ इसे क्या कहते हैं मुझे कमेंट कर कर जरूर बताएं। और हाँ, जो लाइक्स का टारगेट मैंने रखा है उसे भी जरूर पूरा कर दे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले एपिसोड में ऐसे ही किसी डरावनी कहानी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।